बहुत बहुत धन्यवाद आपका जो आप लोगों ने बहुत प्यार दिया मेरे पुराने वीडियो को तो मैं सबसे पहले एक इंपोर्टन इंफोर्मिशन के साथ स्टार्ट करना चाहूंगा कि जो मैंने गेववे एनौंस किया था तो गेववे का रिजल्ट एक्जाक्ली मै मैं गेववे का रिजल्ट एनौंस कर दूँगा ठीक है तो मैं अभी नहीं कर पा रहा हूं कुछ खारण वर्स मैं एक्जाक्ली फाइव डेज बात में गेववे एनौंस कर दूँगा उसी अपने कमेंट बॉक्स में और मैं मेल आईटी के दुआरा पूरी डिटेल्स आप को बता दूगा कि अक्शुल क्या करना तो आप वो मेरा पुराना वीडियो आप देख सकते हैं आज इस वीडियो में बेसिकली हम लोग बात करेंगे वन प्लस एटी के बारे में यह मेरे पास आप देख सकते हो जैसा कि यह वाला कलर है क्रीन कलर है इसका मैं एक्जाक्ट यह है क्या मैं ऐकेक्ट इस और चर्सके पिर देख सब्सक्राट तुमएबाना के बीडियो में इसको इसको आप्ट दिन यूज करने का तो क्या करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए और और आपके पास बेस पॉसलिब औरतों क्यों आपके एक first review impression मेरा क्या और performance क्या रहा इसका exactly अगर आप plan कर रहे हैं तो इस phone को लेना चाहिए नहीं चाहिए लेना चाहिए color देख सकते हैं और यह देखिए सिम भी लगा हो है तो आपके exactly में भी उस कर रहा हूँ तो आपको पूरा review करके बता हूँगा कि यह लेना है कि नहीं लेना है चली स्टार्ट करते हैं जल्दी से हम लोग देख लेते हैं चोटा सा homework ही है मैंने इसके फोन के बारे में तो आप यह देख लीजे जल्दी से इसका specification की बात करो हूँ तो फोन का नाम है oneplus 8T इसके अगर display की बात करो तो 6.55 inches amoled display है ठीक है उसका 2.86 gigahertz का qualcomm snapdragon processor है ठीक है 8GB RAM और 128GB ROM का यह storage है 4500mAh बैटरी है 65W का fast super fast charging warp charging है यह quad camera setup है 48 plus 16 plus 5 plus 2 front camera के बात करो तो 16MP का sony imx 471 sensor है ठीक है अबलेबल option सिर्फ दो है aquamarine green और lunar silver देख सकते हो 8GB 128GB जो की मैं phone है यह वाला इसका 43,000 प्राइज है और 12GB 256GB का प्राइज है 45999 तो आएए जल्दी से मैं आगे आपको phone के बारे मताता हूं हेलो गईस यह हमारा रहा OnePlus 8T ठीक है इसमें मैं आपको exact review बदा हुआ exact मेरा personal experience कैसा रहा इस phone को use करते है करते है देखे पिछले आठ दिन से मैं इसको use कर सकता हूं देख सकते हूं ठीक है और यह देखो ओपर यहां मेरी sound कैसा है मैं हर कुछ आपको exact description wise मैं बताओंगा जो मेरा मेरा personal experience रहा वो मैं आपके साथ discuss करूंगा तो देखे गईस सबसे पहले तो मैं आपको एक basic चीज़ बता दो देखो सबसे पहले in terms of हम लोग look wise अगर compare करें तो मैं आपको यह चीज़ प्रोज में आता यह बहुत प्रीमियम फील देता ठीक है लिटरली इसका प्रीमियम फील आपको लगेगा हाथ में लग देखो यह अपना हो गया sound के लिए ठीक है sound यह आप ऊपर कर सकते हैं और यह नीचे कर सकते हैं ठीक है इस side में आपको और क्या मिलेगा कुछ भी नहीं मिलेगा अभी मैं clear कर रहा हूं headphone jack नहीं मिलेगा ठीक है अब यह देख लो phone और यहां पर यह आता है type C charging port और प्लस यह बल सा एक चीज समझो अब यह मैं थोड़ा सा मैं इसको आपको exact करके settings में बता देता हूं about phone के बारे में ठीक है यह हम लोग देख लेते हैं यह देखो यह about phone देख लो आप इसमें exact देखो यह देखो यह snapdragon 865 का processor है मेरा जो phone है यह 8GB 128GB रों का storage है quad camera setup जैसे कि मैं आपको बताया था 48MP Sony का IMX sensor लगा है 16 plus 5 plus 2 ठीक है screen the best part is screen देखो 128 120Hz का fluid AMOLED 6.55 इंच का display है ठीक है अब यह देखो Android version क्या है 11 और यह आपका model number और यह other things लिखे हुई है ठीक है आप देखो यह चीज तो हो गई basic अब आप एक चीज समझो कि यह तो मैं आपको basic phone का overview बता दिया दे इसके बारे में आपको personally pros क्या थे cons क्या थे मैं exact मैं आपको बताऊंगा कि जो मैंने personally feel किया ठीक है first of all देखो इसको हम लोग segment wise में बाटे है देखो first of all अगर मैं screen की बात करूं तो screen no doubt best screen है ठीक है इसका अगर मैं display का वो जो in terms of अगर मैं look wise बात करूं तो look wise आप देख लो देखो इसके दो कलर में easily available है एक एक्वा मरीन ग्रीन कलर जो कि यह है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ और second is lunar silver personally बोलो तो मिलेको यह green भी उतना नहीं जमा और silver भी उतना नहीं जमा मतलब दोनों कलर मेरेको ज्यादा better black color लगता है तो मैं कोई दोनों color नहीं जमा क्योंकि मेरे पास option नहीं था तो मैंने एक अक्वा मरीन ग्रीन कलर लिया हुए ठीक है तब यह देख सकते हो तो color wise तो मैं नहीं बोलूँगा मिरको यह परस्नली यह भी color नहीं जमा और silver भी option नहीं जमा तो तो मेरा personal opinion color wise तो बिल program नहीं है ठीक है अब देखो तो most important thing that is generally low अगर लड़किया girls लेती है phone यह boys लेते हैं कोई भी लेता तो एक उनका सबसे बड़ा look out रहता है कि camera कैमरा कैसा क्योंकि अगर camera अच्छा नहीं होता तो मेरे ख्याल से कोई 42-43,000 invest नहीं करता किसी phone ठीक है मैं exact आपको camera performance बताता मैं in terms of उस पर discuss नहीं करूँ आगे specs और बड़ी-बड़ी बाते करके discuss करूँ नहीं एक दम simple layman language में बताता हूं कि camera जो मैंने personally अभी कुछ photos क्लिक की है मैंने अभी फिलाल की जो photos है मेरी मैं आपका दाता हूं देखो यह मैंने लिया है back camera से ठीक है आप इसको देख लो मैं अभी का AMX sensor रखा है तो बोलने की ज़रूत नहीं camera actual में अच्छा performance और यह low light की photo की चाहिए मैंने ज्यादा dark light नहीं थी आपर अभी ठीक है third यह देखो यह मैंने front camera से photo की चाहिए थोड़ा से साथ camera में clarity नहीं बता पाऊंगा आप देख सकते हो clarity पूरी की पूरी बहुत अ अच्छा लगा अब आप जैसे होता है कि आजकल companies के हम बहुत ज्यादा claim कर रहे हैं 16 MP front camera लिखा है सुनने में लगा कि यह बस 16 MP लेकिन camera is seriously awesome ठीक है तो यह हो गया camera ठीक है अब देखो अगर मैं pros और cons की बात करो तो मैंने pros कुछ segment में divide किया pros में क्या है इसका camera दोनों का ब differentiator बहुत प्यार है 30 इसका feel जो है वह बहुत premium आएगा आपको हाथ में देख सकते हो कितना slim है और premium फील आएगा ठीक है फूर्थ चीजे इसका sound जो है sound का quality है वह ultimate level पर ठीक है बहुत अच्छा ठीक है यह तो हो गए pros जो कि आपको सब सुनाता है अब मैं आपको बताता हू पीना दो ही color था एक है यह green और एक है silver मेरे को personally दोनों color अच्छी लगए क्योंकि option नहीं था तो मैंने यह खरीदा color wise यह मेरे को लगता पॉस्टनली के इसमें सिर्फ दो limited colors है क्योंकि इंसान 43,000 अगर वो invest कर रहा तो वह चाहेगा उसको एक अच्छा color option हो जो कि नहीं है सबसे बड़ा problem यह है कि आपको इसमें notification LED नहीं आ रही है अब notification LED नहीं आ रही है तो उससे problem क्या है देखो मैं आपको बताता हूं अब देखो क्या होता है कि अपने इतना इंदस्ट कर रहे है तो हम लोग सोचते है कि नोटिफिकेशन LED भी जाए तो क्या चले जाता तो ठीक है अब कुछ को नहीं चाहिए होता बिट नोटिफिकेशन LED नहीं स्क्रीन पर फ्लैश करता मेरा परस्नली में को notification LED अच्छा होगे तो आप मान के चलो 5-7 आउस में बैटरी फुल ड्रेन हो रहे है दो सिम लगाने पर ठीक है और अगर आप फुल मतलब लेक ऐसा नहीं कि अपना इसको यूज नहीं कर रहे है यह मेरे साथ मैं परस्नली फील कर रहा हूं तो यह बैटरी वाला मेरे को बहुत प्रॉब इसको लगते हैं फॉल चार्ज होने में अब आप इसको क्लासिफाइ कर लोगी यह कॉंस है यह प्रोज है प्रोज में आता है ठीक है मतलब टाइम लग रहा है मैं एकस्पेक कर रहा था 20-25 मिनिट्स मैक्स तो मैक्स 30 40 मिनिट्स थोड़ा सा जादा है ठीक है यह हो गया और और देखो एक लास्ट मैं कॉंस की बात करों तो देखो यहां पर हेड़फोन जैक नहीं है मतलब अगर आप फोन खरीद रहे है तो आपको बिल्कुल ब्लुटूथ स्पीकर या फिर वाइलेस स्पीकर पर रिलाय करना पड़ेगा आप उस पर रिलाय नहीं कर सकते क्योंकि आपको सारे प्रोस और डिसकस कर लिया है या फिर अगर आप सोच रहे है प्लान करने का तो मैंने पूरे प्रोस और पूरे कॉन्स आपको अब यह आपका डिसीजन है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट करके मेरे को इसमें बताओगी आपको इस फोन का क्या बेस पार्ट लगता है अगर आपने खरीद रखा है तो अगर आप प्लान कर रहे हैं कुछ डाउट से तो प्लीज आप कमेंट कीजे मैं उस डाउट को व प्लीज इसको लाइक कर लीजे शेयर कर लीजे देखे वीडियो में बहुत मैंनत कर रहा हूं मैं भी तो अभी नया नया चैनल है तो मैं आपका सपोर्ट चाहता हूं बिलकुल सपोर्ट चाहता हूं ठीक है और बिलकुल धन्यवाद आप लोगों ने इतना प्यार दिया अ और लास्ट जो गिववे जो इससे पहला है जो पुराना वीडियो मैंने गिववे का बताया है मैं exactly 28th of October को announce करने वाला था बट मैंने थोड़ा से increase कर दिया उसको 5th of November को मैं announce कर दूँगा उसका result ठीक है